Hello and you are very welcome तो छलिए टेबल टेनिस को समझना शुरू करते हैं तो कुछ इस तरह का होता है टेबल टेनिस का कोट इसके लंबाई 9 फिट और थोड़ाई 5 फिट होती है टेबल की उचाई 2.6 फिट होती है और नेट की उचाई 15.25 सेंटेमिटर होती है अब सबसे पहले जो होरिजोंटल लाइन है उसे एंड लाइन बोलते हैं इसके बाद जो वर्टिकल लाइन है सेंटर में उसे सेंटर लाइन बोलते हैं अब जो वर्टिकल लाइन साइड में है उसे साइड लाइन बोलते हैं यानि सबसे पहले end line, center line, fit net, अब वापस center line, end line और right और left में side line, तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, ओके तो छली आगे बढ़ते, अब players की बात कर लेते हैं, table tennis दो या चार खिलाडियों के बीच में खेला जाता हैं, अब table tennis खेल के शुरुवात कैसे होती है, इसकी toss जीच जाता है, वो decide करता है कि पहले कौन serve करेगा, वो या opponent, अब service की बात कर लेते हैं, जब singles के बीच में match हो रहा हो, यानि दोनों side एक एक player हो, singles में आप service किसी भी तरह से कर सकते हैं, मतलब जिस direction में आप service करना चाहते हैं, यानि आप अपने right से, opponent के right या left दोनों में स किसी भी direction में service कर सकते हैं, बस आपकी service आपके coat से bounce होकर, आपके opponent के coat में bounce होनी चाहिए, अब आपका opponent उस ball को hit करे, तो ऐसा ही होगा, पहले ball उसके coat में bounce होगी, और बाद में आपके coat में, ये तब तक चलता रहेगा, जब तक कि दोनों players में से किसी एक कोई point नहीं मिल जा जैसा कि इस image में दिखाये गया है, for example, दो team है, team A और team B, team A में दो player A1 A2 और team B में दो player B1 B2 है, अब अगर A1 B1 को serve करता है, तो B1 अब A2 को करेगा, अब A2 B2 को करेगा, अब वापस B2 A1 को करेगा, और ये तब तक चलता रहेगा, जब तक कि दोनों में से किसी एक team को एक point नहीं मिल जाता, in short, एक बार आप खेलेंगे, एक बार आपका team player, तब तक, जब तक कि दोनों में से किसी एक team को एक point नहीं मिल जाता, अब point की बात कर लेते हैं, number 1, अगर service मिस हो जाती है, यानि आपकी service या तो net में चली जाए, या आपके code में एक से ज्यादा बर bounce करे, तो opponent player को एक point मिल जाता है, number 2, जब एक player ने service की और दूसरा player उसे return नहीं कर पाता है, तो जिस player ने service की है, उसे एक point मिल जाता है, number 3, अगर कोई shot बिना opponent player के code पर bounce किये, बाहर चला जाता है, तो opponent player को एक point मिल जाता है, number 4, अगर कोई shot net में चला जाए, तो जिस player का shot net में ग तो opponent player को एक point मिल जाता है तो इस तरह table tennis में points मिलते हैं अब एक match में 3 या 5 games होते हैं जो कि tournament के उपर depend करते हैं अब अगर एक match में 3 game है तो आपको 2 game जीतने होते हैं match को जीतने के लिए और अगर एक match में 5 game है तो आपको 3 game जीतने होते मैच को जीतने के लिए अब एक game में 11 points होते यानि आपको एक game जीतने के लिए 11 points जीतने होते शुरूआत में आप घर से प्रेक्टिक शुरू कर सकते और बाद में किसी table tennis club को join कर सकते अपने table tennis skills को और improve करने के लिए and congratulations आप एक नया sports सीखने जा रहे हैं मैं अलग-अलग sports और sports person के ऊपर आगे भी और वीडियो बनाऊंगा तो आप मेरे चैनल को ज़रूर subscribe केजिए ताकि वो वीडियो आपसे मिस ना हो and thank you